प्रफटी लिवर आज के समय में बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और इसका किसी भी पैथी में कोई इलाज नहीं हो रहा है चाहे होमेपैथी है चाहे आजरवेदा है चाहे ऐलोपैथी है वो क्यों नहीं हो रहा है और इन सभी सिस्टम से एक बार टेंपरेडी के इंडाजिशन रहती है कईयों को पेट की कॉंस्टिपेशन आया जा डायरी आया है जा उनको बहुत ज़्यादा बन रहा है ऐसी दिखते रहती हैं फैटी लिवर की वजह से तो वह सारी कुछ समय के लिए ठीक होती है और फिर से वह दुबारा आ जाती है ऐसा क्यों हो र जाएगा जो साइंस के साफसे पॉसिवेल है हम उसी की बात करते हैं और हमेशा पर्मानेंट ट्रीटमेंट की ही इस चैनल पर बात करते हैं हम कभी भी टेंपरेरी ट्रीटमेंट की इस चैनल पर बात नहीं करते हैं फैटी लिवर है उसके लिए हम डाइट की बात करेंगे के बात करेंगे नौन इल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज खरी है यह सारे आप्ष्ण ए ऐसे हैं नौन दाउर व Il दिजीज के आज में बात कर रहे हैं कि आप नहीं पी रहे हैं उनको प्रीकिन कियों हो गया है तो मैं ने बोला की हम टम्पर्री treatment की नहीं बात करते हैं और होमेट्थी के अंदर भी जैसे बहुत सारी मेडिसन्स हैं जैसे चलीजॉनिय मकार्डिस हैं यह इतनी बड़ी है मैडिसन्स हैं पर होमेट्थ के अंदर कुछ ऐसी नए system आगे हैं कि जो patient को temporary 3 कर रहे हैं यही वाईयां देकर और इनके side fact है वो बाद में patient को और भी बहुत ज़्यादा आ जाते हैं उससे उसकी बहुत ज़्यादा sphere health facts है जैसे दूसरे system है जैसे आजरविदा गल्द दवाई ले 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 जैसे उनके side effect मिलते हैं वैसी ऐसे knowledge कम होने की वज़ा से होमेपैथी के अंदर भी side effect होने शुरू हो गये हैं यह इतनी बड़ी है science है इसके भी side effect करवाने शुरू कर दी है उसके कारणा है जो science का ना जानकारी होना जो हम अप्रोच आज लेकर हैं यह सारी होमेपैथी की science ही है होमेपैथी के जब treatment होता है ऐसी होता है आपने आज तक यह नहीं सोचा है जैसे कि होमेपैथी में भी online आप देखते हो कि चलिडोनियों काडस कालमेग पता नहीं कौन सी कौन सी क्रैटेगस क्यों medicine ले लो fatty liver ठीक हो जाएगा पर्मेनेंट आज रवेद में यह ले लो ठीक हो जाएगा उसमें यह ले लो अगर ऐसे ही होमेपैथी के अंदर यह अगर आप पीडिशन्स पर्मेनेंटली ठीक करती होती जो आपको बताई जाती हैं और आज अवेदा के अंदर पर्मेनेंटली ठीक करती होती जाएलो पैथी कंदर यह पर्मेनेंट कुछ दवाईयां fatty liver को ठीक कर देती तो सारी दुनिया ही ना fatty liver जिसको एब ठीक हो गी हो हम समझाते हैं और हमेशा मैं बोलता हूं ऐसे मेडिसन खाने से चैल्डोनियो कार्डस कुछ नहीं होगा आपको और भी बहुत ज्यादा स्वीयर डेंजर साइड इफेक्ट्स मिलेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं हम लोग हमेशी इलाज करते हैं कि जैसे किसी को fatty liver हो ग बमारी से fatty liver हुआ है उस बमारी का हमने इलाज करना है फिर ही fatty liver permanent को होगा तो हम क्या करते है fatty liver की सीधी medicine खाने लग जाते हैं इससे तो नहीं ठीक होगा क्योंकि fatty liver जो बमारी बना रही है जहां जो कुछ खाकर fatty liver बन रहा है हमें treatment यहां पे जरूरत है ना कि यहां पे सीधा medicine पर जाने की यह हमारा permanent treatment है ऐसे medicine खाना temporary है किसी भी system में आप चले जाओ तो हम permanent treatment की बात करेंगे और मैं बताओंगा कि कैसे side facts होते है medicines के चाहिए किसी को बोल दिया जाए कि इसके side facts नहीं है और मैं बताओंगा कि यह homeopathy genuine ही नहीं जो आपको बताए जाता है तो सबसे इस ही चर्बी हमारी body के अंदर अगर liver के ऊपर चड़ जाए और उसके अंदर भी गुश जाए दोनों तरफ अगर उसके liver के ऊपर और अंदर चर्बी बहुत जादा उपर जम जाती है और इसके अंदर भी चर्बी चली जाती है तो इसको fatty liver बोल देते हैं और इसी से ही सार बुमारियां बनती हैं जैसे लिवर ने एसर को कंट्रोल करना होता है और इंफेक्शन है और उसके बना एसदिटी है डाजेशन है नूट्रीशन को बाड़ी में से निकालना होता है विटामन को स्टोर करना होता है फैट का अब्जारब करना होता है हमें बार बार का लिवर ठीक नहीं होसको हम ठीक नहीं कर पाते हैं तो अब चलते है किसके हम द्राइट और कारण के है जो हम पर्मा फैट है इतनी फैट हमारी बॉडी अब्सार्व नहीं कर पाएगी जो बहुत ज्यादा लोग बार से फ्राइड फूड है जा गर्पी जा बार से खाते रहते हैं तो हमें फैट की मालो दिन में जरूरत है दस ग्राम की हम खा गए दिन में सौ ग्राम फैट अब जो 95 ग्राम फ चाहिए कितना तेल चाहिए उतनी दो आप उसको सारे दिन के अंदर एक्स्ट्रा आप जितना दोगे वह सारा 95 परसेंट है लेवर के ऊपर जम जाएगा अंदर भी चला जाएगा तो ऐसे प्रसेस्ट फूड बंद रखने हैं और आयल कामने कंट्रोल रखना है कि जितनी ज आता है एक गुर्दों के उपर गरंथी होती है जिसको बोलते है अडरनल ग्लैंड वह एडरनल ग्लैंड एक हार्मोन छोड़ती है जिसको हम बोल देते हैं कौटी सॉल यह हार्मोन क्या करता है सारी बॉड़ी में से जहां पर भी फैट पड़ी है हमारे जैसे आरंस में फै करना शुरू कर देता है और यह पर की depressed के आसपस गुर्दों के आसपस भी जमा होनी चूरू हो जाती है क्युंकि कॉटी सौल का कामी जही है कॉटी ज्यादा बढ़ेगा पर म१ू घविगा कॉर रधा बड़े गा बोड़े dement के फीट ट्रै कर देगा Australians को लिवर के अंदर कोई infection चल लिया है जैसे hepatitis है hepatomegaly है कोई cyst growth हो गी है कोई hydrated cyst बन गया है जा और कोई bacterial जा viral infection हो गी है B, C, D, hepatitis हो गया, hepatitis A हो गया ऐसी बुमारियों में लिवर है बहुत ज़्यदा sluggish हो जाता है डिला पढ़ जाता है liver dilla पढ़ा है आपको पता लग गया कि TAKT कम होने लगी आप यह समझते हो जब liver dilla पढ़ता है तो हम कमजोर होने लगे आते हैं हम क्या करते हैं TAKT वाली चीजे खाने लगे आते हैं जैसे कि घी जादा खाओ फिरी ताक्त आएगी पर आप काम यहीं पर उल्टा कर दे तो आपको लिवर की ट्रीटमेंट की जरूरत है जो इन्फेक्शन हुई है उसके अलाज की जरूरत है लिवर तो पहली डीला पड़ा है यह तो सरसो का तेल नहीं हजम कर सकता तो आप जो गही पंजीरी तेल ताक्त बढ़ाने के लिए मैडिसन खाओगे वह इसको और ज्यादा खराब कर देगा तो यह उल्टा काम नहीं करना है लिवर की इन्फेक्शन अगर कोई है उसकी जाज करवा लेनी है और उसका पर्मानेट ट्रीटमेंट करना है फिर आप जो जितनी श गादाब दो बदाम की जरूरत है, सारे दिन में आपको एक लड़्डू खाने की जरूरता एक लड़्डू में इतनी इनरजी है कि आपका सारा दिन निकल सकता है, जो लोगotta सी जदेंट्री हैबिट में है, जो लोग काम करते हैं कि तुम्हें उनकी बात अलगा जो इक ज energy food ले रहे हो जिस सारा फूड है वो फैट के अंदर कनवर्ट होगा बाद में तो सारी फैट है लिवर के आसपास जमा हो जाएगी तो ऐसी energy food नहीं लेने हैं और infection है जैसे ESR बढ़ जाती है तो infection ESR बढ़ने के वी काफी कारणा है बॉड़ी में 15-20 बुमारी है उन बुमारियों का अलाज करोगे ESR कम होगी ESR कम होगी तो लिवर अपना काम पूरा करेगा तो यह चर्बी को अपने आप उतार भी लेगा जो अपने इसके उपर जमी है उसके बादा fasting है जो लोग बूखा रहते हैं बूखा रहने से क्या होत कि यह तीनों चीजे हम देना बंद कर देते हैं फैट भी देना बंद कर देते हैं प्रोटीन भी देना बंद कर देते हैं शुगर भी देना बंद कर देते हैं जब तीनों चीजे हम ऐसे fasting में बंद कर देते हैं तो शरीर को कहीं से तो energy produce करनी है लिवर ने तो क्या करता है श खीचेना शुरू कर देता है यह लिवर है जो अब लिवर जब सारी फैट को बॉड़ी में से खीचेगा इसके आसपास वह अकठी हो जाएगी इसलिए जो लोग वरत रखते हैं लंबे-लंबे समय उनको भी नॉन अलकॉलिक फैटी लिवर डिजीज हो जाती है क्योंकि वह फ फैट नकाल कर श्रीर के हिस्सों में से अपने आसपास कठी कर लेता है तांकि बॉड़ी को चलाने के लिए जरूरी नर्जी और प्रड्यूस कर सके उसके बाद इंसुलीन है जिसके अंदर इंसुलीन की बहुत ज्यादा मात्रा बनी रहती है इंसुलीन की मात्रा कैसे बने है तो इंसुलीन ज्यादा चोड़ना पड़ेगा अगर इंसुलीन ज्यादा चोड़ना पड़ेगा बॉड़ी को तो लिवर के उपर फैट ज्यादा जमा होगी और लिवर का साइज भी बढ़ा हो जाएगा क्यूंकि इंसुलीन के साथ एक इंसुलीन ग्रोथ फैक्टर होत होती है उसके बाड हैता शूगर है शूगर जो लोग बहुत यदा खा रहे हैं कही कि आता है ग्लुकोज उठाके खा ली कि लो और ऑनरजी रहती है तो आपको लोख के लिए जाग जो जीकी शूगर लो हो रही है उसके पिछे कई बमारी है उन बमारियों का अलाज करें सीधी शूगर ना लें सीधी शूगर लेंगे तो फैट में कनवर्ट हो के लिवर के आसपस जमा हो जाएगी तो सीधी शूगर हम और कहां से लेते हैं फ्रक्टोस है जो जादा मीठे फाल हैं जैसे हैब्रिड ऐटम्स फालों के अंदर आगी हैं जो पहले से हो जाएगी हाई कार्बो हाइडरेट आप ले रहे हो ले अग्र फास्टोग के अंदर कनवर्ट हो फैट में जमा हो जाएगी लिवर के ऊपर आप कोई sugar syrup है cold drinks हैं जिनके अंदर डाले हुए sugar है जैसे refined sugar किसी के अंदर डाली गी है ऐसे sugar market से किसी चीज में जो mix की ही है cold drink के अंदर juice के अंदर जो हम ले के आते हैं उनके अंदर juice कुछ होते ही नहीं प्रक्टोजर, artificial sweetener sugar डाली होती है वह सारी sugar है आपको पता होना चाहिए वह fat में convert होती है तो यह तो हो गया sugar के बारे में कैसे हम शूगर को रोकर कर सकते हैं और लास्ट है non-alcoholic fatty liver disease है वह है ethyl alcohol अब ethyl alcohol कहां से मिलती है वह यहां से जो आप ले के आते हो चैलीडोनियम क्यों कार्डस क्यों आपका base तो कुछ है नहीं आपको पता तो कुछ है नहीं की fatty liver हुआ क्यों है sugar की वजह से हुआ है infection की वजह से हुआ है stress की वज़े से हुआ है high energy food लेनी के difficult harmful वजह से हुआ है fasting की वजह से हुआ है तो अगर आपको infection कीfred 시대 है तो आपको treatment किसी की है E brn некी जाज किरवानी की जुरूरत है उसकी treatment की जुरूरत है हेपिटेड्स की ज़रूरत है स्ट्रेस के लिए ट्रीटमेंट की ज़रूरत है लिए्वेर के अंदर कुछषप भूमारियां होती है उनके ट्रीटमेंट की जरूरत तो आपको कैसे पता लगा है ठीक कर देगा तो जो ऐसे mother tincture आप लेते हों बिना बुमारी को जाने हुए आपको mother tincture ले रहे हो साथ में fructose आप खा रहे हो डेली कोल्डरिंग पी रहे हो तो आपका बहुत जगा side effect होंगे क्योंकि होमेपैथी के कोई side effect नहीं है पर जो अब होमेपैथी बनाई जा रही है जो आप ऑनलाइन देखते हो उसके तो बहुत जाए डेंजरस एफेक्ट है आप विकीपीडिया पर जाएं और इसाइड एफेक्ट खोजे होमेपैथी का कोई side effect नहीं है जो लोग आज भी genuine ह के अंदर हैं उनके के केसे बहुत ज़्यादा अच्छे हैं क्योंकि होमेपैथी बहुत साइंस हैं यह होमेपैथी के अंदर सारा कुछ include किया जाता है हम होमेपैथी जब treatment करते हैं किसी का हम ऐसे ही करते हैं हम ऐसे नहीं करते कि चैलिगों क्यों लेओ कार्डस क्यों लेओ फिर उपर बढ़ी जानी है, हम जो यह बुमारी को पैदा कर रहा है कारण जो यह बुमारी इस बुमारी को बना रही है, हम उसका इलाज करते हैं हमेशा हमेशा हमेपेथी के अंदर, इसलिए एथाईल अलकॉल है, और ऐसे चैलीडोनियम कावड़नस कभी मत लें, नहीं लेन थो इसे ही साईंस बेज्ट है, मेरी और भी बहुत सारी वीडियो हैं, कैंसर के ऊपर मेंज सेक्शिल हैं फीमल हील्थ के उपर, एंडोजानिक अलॉपेशिया, फंकस इंफेक्शन है, जोडों के ऊपर, पेट की बुमारी नु के ऊपर, गठीया के ऊपर, शेटिका के ऊप सकते हैं नीचे कमेंट कर सकते हैं अगर ऐसी साइंस बेस जो वीडियो के अंदर आपको अच्छी लगती हैं तो आप यह सारी वीडियो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं तो जो लोग नए है वह बटन दुबा कर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो नीचे वीडियो के बेल का इकन देख रहा है उसको गंटी को जरूर दबा दें ताकि आप तक हर रोज मेरी नई लेटेस्ट वीडियो पहुंचती रहे तो यह जो साइंस मैंने बताए है यह होमेपैथी का भी नहीं है यह हरे एक पैथी में अपलाई होगी चाहे कोई इंग्लिश टीटमेंट है चाहे कोई इंग्लिश डॉक्टर है चाहे होमेपैथी डॉक्टर चाहे आज अर्वेड यह सभी के लिए सेम है अगर इसे साब से टीटमेंट करेंगे तभी नॉन अल्कॉलिक फैटी लिवर डिजीज ठीक होगी नहीं तो नहीं होगी तो वीडियो देखने क इसलिए सबीका थैंक